अभी तक हम लोग पहला पढ़े हैं प्राचीन भारत के स्रोत, दूसरा यूनिट पढ़े हैं पाषाण काल। स्टोन एज हम लोग कंप्लीट कर लिए हैं। इसके बाद हम लोग को पढ़ना है सिंधु घाटी सभ्यता। आप लोग पढ़े हैं, उसका रिवीजन कर लिए पाषाण काल की, अच्छे से समझ में आ गया होगा, कोई तकलीफ नहीं होगी। सिंधु घाटी सभ्यता भारत की पहली सभ्यता मानी जाती है। सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से जानते हैं। यह हमारी सबसे प्राचीन सभ्यता है। सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में बच्चों ये कहा जाता है, सबसे पहले ये समझो कि हमारे इस प्राचीन भारत को तीन कालखंडों में बांटा है। कितने कालखंडों में? तीन। आपको याद होगा, एक को बोलते हैं प्राक ऐतिहासिक काल, एक आद ऐतिहासिक काल और एक ऐतिहासिक। याद है कि नहीं? जब प्राचीन भारत को बांटे थे तो पहले क्यों कौन से पार्ट में बांटे थे? प्राक ऐतिहासिक। कौन था बच्चों? प्राक ऐतिहासिक काल। दूसरा को क्या बोले थे? आद ऐतिहासिक काल। और तीसरा बोले थे ऐतिहासिक, ऐतिहासिक काल। अभी जो आप लोग पढ़ रहे थे प्राग ऐतिहासिक काल के बारे में मैंने आपको बताया था कि इसमें सिर्फ सूचना मिला। क्या मिला? अवशेष प्राप्त हुआ हम लोग को, जो हम लोग खुदाई किए पुरातत्व हमें प्राप्त हुआ। उस पुरातत्व को हम लोगों ने सिर्फ जानकारी लिया, मतलब हमको वो प्राप्त हुआ। जो पुरातत्व साख के रूप में हमें प्राप्त हुआ उसी को हम लोग क्या रखे? प्राग ऐतिहासिक काल। जबकि आग ऐतिहासिक काल आया, आद ऐतिहासिक काल में पुरातत्व भी मिला और साहित्य भी मिला, यानी साहित्यिक साक्ष्य भी मिलने शुरू हुए। तो जब साहित्यिक जब हमें साक्ष्य मिलना शुरू हुआ तो उस अवस्था में हम लोगों ने क्या किया? इस काल को हम लोग क्या बोले? आद ऐतिहासिक काल। तो इस प्राग ऐतिहासिक काल के अंतर्गत हम लोगों ने पढ़ा कौन सा काल? पाषाण काल। कौन काल? क्योंकि इसमें अभी तक ये नहीं पढ़े होगे, ये आपको मिला है कहीं पढ़े हो स्टोन एज में कि यहाँ एक किताब मिल गया, वहाँ वो किताब मिल गया, वहाँ ऐसे मिला, वहाँ ऐसे ये लिपि मिला, वो लिपि मिला, ऐसा कुछ नहीं। तो वहाँ हमको सिर्फ सामान मिला। लेकिन जब हम लोग आद ऐतिहासिक काल में आए तो हमें क्या मिलना शुरू हो गया? पुरातत्व भी मिला और साहित्य भी मिला, लेकिन यहाँ पढ़ नहीं सके। क्या नहीं सके? पढ़ नहीं सके। तो ये जो काल जो हमको मिला, इसी काल को हम लोग क्या कहते हैं? सिंधु घाटी सभ्यता। अब समझ में आ गई? तो आपसे सवाल ये हो सकता है कि सिंधु घाटी सभ्यता किस काल की देन है? आद ऐतिहासिक काल की।
और इस सिंधु घाटी सभ्यता के बाद जितने सारे कालखंड आए, जिस कालखंड में क्या मिला हम लोग को? साहित्य भी मिला, पुरातत्व भी मिला, उस साहित्य के साथ इसका कनेक्शन मिलने लगा, वो सब कौन काल हो गया? ऐतिहासिक काल हो गया। जैसे गुप्त वंश का काल, गुप्त काल का ऐतिहासिक काल होगा, मौर्य काल, ऐतिहासिक काल, पाटलिपुत्र पर जितने सारे हर्यक वंश, सुनाग वंश, जो जो वंश ने राज किया, वो सब कौन होगा? ऐतिहासिक काल होगा। अब समझ में आ गया? हिस्टोरिकल एज होगा। तो हम लोग जो ये पढ़ रहे थे आद ऐतिहासिक काल, उसी के अंतर्गत आया कौन सा? सिंधु घाटी सभ्यता, जिसको आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। बात समझ में आ गई? किसी को कोई तकलीफ नहीं? यानी सिंधु घाटी सभ्यता क्या होता है समझ में आ गया ना? आद ऐतिहासिक काल है सिंधु घाटी सभ्यता, ऐसी सभ्यता है जो लिपस्टिक को बताता है। सिंधु घाटी सभ्यता ऐसा है जो विभिन्न विभिन्न चीज़ों का प्रमाण देता है। सिंधु घाटी सभ्यता स्नान घर के बारे में बताता है। सिंधु घाटी सभ्यता कैसी सभ्यता थी? शहरी सभ्यता। कैसी सभ्यता? शहरी सभ्यता। कैसी सभ्यता है? जबकि मेसोपोटामिया की सभ्यता ग्रामीण सभ्यता थी। और ये कैसी सभ्यता है? तो ये शहरी सभ्यता मतलब शहरीकरण पर जोर दिया। आपके नज़र में शहर का क्या महत्व है? सब लोग शहर के तरफ क्यों रहना चाहता है? शहर का अर्थ होता है सुविधाओं से परिपूर्ण, हर चीज सुविधा व्यवस्था रहती है, उसी का नाम शहर है। जहां भी सभी अच्छा एजुकेशन के लिए अच्छे शहर में जाना होगा, अच्छे दवाई के लिए अच्छे शहर में जाना होगा, अच्छी सड़कें शहर में मिलेगा, पार्क गार्डन जो भी चीज़ मिलना है सब कहाँ मिलेगा? अच्छे शौचालय, नल जल की व्यवस्था, पेयजल, मतलब हर चीज़ कहाँ मिलेंगे? शहर में। गाँव में इतना अच्छा व्यवस्था नहीं होता है, हर चीज़ की उतनी अच्छी व्यवस्था नहीं होती है। तो मेसोपोटामिया की सभ्यता कैसी थी? ग्रामीण सभ्यता। जबकि सिंधु घाटी सभ्यता कैसी है? नगरीय सभ्यता। सिंधु घाटी सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं। हड़प्पा सभ्यता क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें पहली बार एक व्यक्ति हुए थे जिनका नाम था जॉर्ज मार्शल, और जॉर्ज मार्शल के नेतृत्व में, ठीक है, जॉर्ज मार्शल के नेतृत्व में दयाराम साहनी ने उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में खुदाई करना, खनन करना शुरू किया और खनन करना शुरू किया उन्नीस सौ इक्कीस में, और तब उनको पुरातत्व के रूप में जानकारी के रूप में पहला जो शहर उनको प्राप्त हो गया वो कौन मिला? हड़प्पा। कौन सा? हड़प्पा। इसलिए हड़प्पा सभ्यता के नाम से इसे जाने लगा। जैसे अमन के पापा, गुड़िया के पापा, जो बड़े हैं उसके पापा, ठीक है ना, उसी तरह ही सिंधु घाटी सभ्यता का दूसरा नाम क्या हो गया? हड़प्पा सभ्यता। हम कहना क्या चाह रहे हैं समझ रहे हैं ना? घर में जो बड़े बच्चा होता है, ठीक है, उसकी माँ हो जाती है, उसके पिताजी हो जाते हैं, बाकी सब लगता है जैसे डाउनलोड हुआ हो, उसका कोई वैल्यू नहीं है। सब लोग देखोगे मम्मी का अगर नाम नहीं पापा बुलाते होंगे तो बड़ी जो आदमी है उसी का नाम बोले, कहाँ गए, इधर आइए। गाँव समाज में ऐसा देखने को मिलता है। तो उसी प्रकार है, सिंधु घाटी सभ्यता में पहला शहर कौन मिला? हड़प्पा मिला। पहला जगह कौन प्राप्त हुआ? हड़प्पा मिला, इसीलिए उसका नाम क्या रख दिया गया? हड़प्पा सभ्यता भी कहा जाता है। बात समझ में आ गई? अब सिंधु घाटी सभ्यता का नाम सिंधु घाटी ही क्यों पड़ा, ये भी सोचने वाली बात। तो सिंधु घाटी सभ्यता का नाम सिंधु घाटी इसलिए पड़ गया बच्चों क्योंकि सिंध नदी के पास, बुझे, सिंध नदी के पास का एरिया जो है अधिक मात्रा में जितने सारे इसके शहर मिले हैं वो इसी एरिया के आसपास था और उसी से इसका उद्गम होने लगा और उसी का डेवलपमेंट जो है उस क्षेत्र को, उस दोआब को हम लोगों ने क्या कहना शुरू किया, सिंधु घाटी का क्षेत्र। जैसे गंगा का दियारा क्षेत्र होता है उसी तरह, ठीक है ना। तो पहले हिंडन नदी, हिंडन का सिंडन नदी और वही सिंडन से बन गया सिंधु, और फिर हम लोग इस घाटी सभ्यता को लेकर के आए। क्लियर है? कुछ लाइनें जो आप लोग को समझने वाली है। पहला लाइन कहता है यह भारत की प्रथम ज्ञात सभ्यता है, सबको पता है सिंधु घाटी सभ्यता क्या है, भारत का प्रथम ज्ञात सभ्यता है। दूसरा है यह भारत की प्रथम नगरीय सभ्यता है। नगरीय को ही बच्चे बोलते हैं शहरी। ये सारा लाइन जो है एग्जाम में पूछा हुआ है और डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है। सिंधु घाटी सभ्यता कैसी सभ्यता थी? नगरीय या शहरी सभ्यता, दोनों बात सेम है। क्लियर? तो सिंधु घाटी सभ्यता कैसी है? नगरीय सभ्यता है। यह कांस्य युगीन सभ्यता है। अब समझो, आप लोग पढ़े हो पाषाण काल, और पाषाण काल की जो सभ्यता थी वह ताम्र पाषाण युग यानी तांबा वाला युग था। कैसा था? तांबा वाला युग। तो पाषाण काल कैसा युग है? तांबा वाला, जो आद ऐतिहासिक प्राक ऐतिहासिक काल है। तो प्राग ऐतिहासिक काल ताम्र पाषाण युग है, जबकि अभी कौन सा बुआ? आद ऐतिहासिक। कौन काल? आद ऐतिहासिक जो काल है वो कैसा है बुआ? कांस्य युगीन सभ्यता है। नया नौ दिन वाला बात सुनते हैं ना, पहली बार किसी का शादी होगा तो घर में बड़ा भौजाई आएगा तो सबको बड़का को बहुत ज़्यादा मानेगा। अभी तो नया है तो इसीलिए सब ज़्यादा माने, फिर कुछ दिन बाद ही पुराना हो जाएगा, फिर नया आ जाएगा तो नया का वैल्यू ज़्यादा होगा। देहाती कहावत है, जरे रहलक लाल साड़ी तोरे रहलक कनिया, फाट गेलक लाल साड़ी हो गेलक पुरनिया। वही बात इनके साथ हुआ। पहले तांबा का प्रयोग किया मनुष्य ने, किस धातु का प्रयोग किया? तांबा का। लेकिन तांबा के बाद कांस आ गया, तो तांबा को कोई पूछेगा, उसका युग बना लिया। और ये कौन सा? कांस्य युगीन सभ्यता आ गया। अब समझ में आ गया? किसी कोई दिक्कत? तो आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछेगा कि प्राग ऐतिहासिक काल को कौन युग कहते हैं? तो ताम्र।
पाषाण युगीन। लेकिन आद ऐतिहासिक काल को क्या कहते हैं? कास युगीन। या इसी आद ऐतिहासिक का नाम क्या है? सिंधु घाटी सभ्यता कौन युग कहते हैं? कांसा युग। मोहनजोदड़ो ऋतिक रोशन का फ़िल्म बना हुआ है। मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है मृतकों का टीला, और उस पर वो हिस्टोरिकल फ़िल्म बनाया गया है, ठीक है ना। उसको आप देखिएगा तब समझ में आएगा, तब जब आप हड़प्पा सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता को पढ़े रहिएगा तब, नहीं तो ऐसा नहीं समझ में आएगा। हाँ, हीरो हीरोइन का ड्रेस समझ में आएगा, हीरो हीरोइन से मिलने गया प्रेम कथा समझ में आएगा, थोड़ा डांस वांस समझ में आएगा, लेकिन कहानी का मूल सारांश क्या है वो नहीं समझ में आएगा। उसके लिए आपको हिस्ट्री समझ में आना चाहिए, तभी आपको समझ में आएगा। तो सिंधु घाटी सभ्यता सबसे पुरानी प्रथम ज्ञात सभ्यता है। सिंधु घाटी सभ्यता प्रथम नगरीय या शहरीय सभ्यता है, या कांस्य युगीन सभ्यता भी होता है। और यहाँ तो साफ साफ लिख ही दिया है, यह आद ऐतिहासिक की सभ्यता है। किसकी सभ्यता है? तो मैंने आपको पहले ही बता दिया। आग ऐतिहासिक क्यों आया? क्योंकि इसमें साहित्य भी है और पुरातत्व भी है। पराग ऐतिहासिक काल में खाली पुरातत्व, और जबकि ऐतिहासिक काल में दोनों मिला, उसको पढ़ भी लिए। समझ में आ गया? जब पढ़ने के बाद जब हमको समझ में आया कि बाप रे यहाँ ऐसे वहाँ वैसे, तो हम लोग युग के बारे में चर्चा करने लगे। और तब हम लोग के आ गया कौन वंश? महाजनपद काल, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, शैव धर्म, वैष्णव धर्म, इस्लाम धर्म, है ना, बहुत सारे मौर्य वंश, गुप्तकालीन वंश, समझ गए ना, बहुत सारे धर्मों को हम लोग पढ़ना शुरू किए। जो जो प्राचीन भारत का सिलेबस हो सबको हम लोग जानने की शुरुआत कर दी। समझ में आ गया ना? सिंधु घाटी सभ्यता का नाम सिंधु घाटी सभ्यता इसलिए पड़ा क्योंकि सभ्यता का अधिकांश स्थल सिंधु और इसकी सहायक नदी के किनारे बसा हुआ है। बोल चुका हूं मैं। सवाल आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि सिंधु घाटी सभ्यता का नाम सिंधु घाटी सभ्यता क्यों? तो सिंधु घाटी सभ्यता का नाम सिंधु घाटी इसलिए पड़ा क्योंकि उसके अधिकांश जितने सारे शहर खोजे गए, एक ही थोड़े है, हड़प्पा है, मोहनजोदड़ो है, लोथल है, समझ में आया, कालीबंगान है, एक ही शहर थोड़े सिंधु घाटी सभ्यता बहुत है। उसका टेबल आपको समझना पड़ेगा, जो ट्वेल्थ में पढ़ा होगा उसको थोड़ा थोड़ा याद भी होगा प्राचीन भारत का कंडीशन। ट्वेल्थ के एनसीईआरटी में आपको ये देखने को मिलेगा। अब बताइए, आप पढ़ने जा रहे हैं तो आप सिलसिलेवार ढंग से पढ़ रहे हैं, तो हम लोग को जो सिलेबस बना के दिया है ना वो उल्टा पलटी दिया है। प्राचीन भारत छठा में तरीका पढ़ा देता है, पांचवा भारत पांचवा में, एक बार ले जाएगा प्राचीन भारत फिर पटक के दिया ट्वेल्थ के एनसीईआरटी में, जबकि ट्वेल्थ में तैका तैका मॉडर्न भी चटाया है, ठीक है ना, और टेंथ में लगभग पूरा मॉडर्न दिया है हिस्ट्री, पूरा मॉडर्न, क्योंकि गांधी युग पूरा मॉडर्न हिस्ट्री में आता है, Indian National Congress modern history में आता है, तो सारा टेंथ के एनसीईआरटी में ये दे दिया है। तो सबको जब एक साथ रिलेट करके पढ़ोगे तो तुमको पढ़ना छांटने में थोड़ा टाइम लग जाएगा।
तो टीचर सब क्या किया उसको? पढ़ लिया, सबको उलट पलट के अपना नॉलेज के अनुसार सबको एक जगह रख दिया और फिर उसका निचोड़ तुम्हारे सामने क्या किया? रख दिया। लेकिन एनसीईआरटी बेस्ड बुक होता है बेस बनाने के लिए, नॉलेज लेने के लिए, ठीक है? अपने बुक का अपना संग्रह करिए, किसी को किताब उताब मत दीजिए। प्राइवेट बुक है तो कोशिश करिए दे दीजिए, लेकिन एनसीईआरटी बुक को अच्छे से संभाल के रख लीजिए। अगर आगे पढ़ना चाहते हैं अच्छे से तब। बार बार किताब को पढ़िए। सिंधु घाटी सभ्यता का नाम सिंधु घाटी क्यों पड़ा बच्चों? बोलो, कोई तकलीफ़ है? उसके बाद वाला जो मैंने आपको पढ़ाया रखा, जो अभी थोड़ा देर पहले मैं आपके साथ डिस्कस किया हूँ, इस सभ्यता में हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। सिंधु घाटी सभ्यता किस नाम से जानते हैं? हड़प्पा सभ्यता के नाम से जानते हैं, क्योंकि इस सभ्यता में पहले स्थल के रूप में किसकी खुदाई हुई थी? हड़प्पा की खुदाई हुई थी उन्नीस सौ इक्कीस में दयाराम साहनी के नेतृत्व में, जिसकी अध्यक्षता कर रहे थे मार्शल। लिखे होगा कि नहीं? ठीक है ना? दयाराम सहनी ने के द्वारा किया गया था। इस सभ्यता के बारे में सर्वप्रथम जानकारी 1824 में चार्ल्स मैमेन के द्वारा दिया गया। हालाँकि अठारह में जॉर्ज कनिंघम ने इस सभ्यता का पहली बार सर्वेक्षण किया। अब बहुत बात है। पहले बार इस सभ्यता के बारे में जानकारी देने वाला व्यक्ति का नाम था चार्ल्स मैसन। उसने इस सभ्यता के बारे में जानकारी दी, लेकिन उस पर रिजिड नहीं हो पाए और फिर जॉर्ज कनिंघम नाम का एक व्यक्ति आया जिन्होंने क्या किया, पहली बार इसका क्या कर दिया, सर्वेक्षण। तब सवाल याद रखिए, यहाँ से क्वेश्चन फिर बना के पूछेगा डायरेक्ट कि सिंधु घाटी सभ्यता की पहली बार सर्वेक्षण किसके द्वारा किया गया? कनिंघम, ठीक है। और इसके बारे में जानकारी किसने दिया? 1826 में चार्ल्स मेसन। समझ में आ रही है बात? आगे बढ़ते हैं हम लोग, इसके जस्ट आगे हम लोग बढ़ते हैं। तो परिपक्व हड़प्पा सभ्यता जो है, संस्कृति का जो केंद्र हमको मिला, समझना ध्यान से, जो परिपक्व संस्कृति का केंद्र जो है पंजाब एवं सिंध के मुख्यतः सिंधु घाटी में पड़ता है। किस घाटी में? सिंधु घाटी में पड़ता है। यहीं से इसका विस्तार दक्षिण और पूर्व की ओर हुआ है। अब पहले समझो, यह तुम्हारा सिंधु घाटी सभ्यता, यह है तुम्हारा साउथ, ये है नॉर्थ, ये है ईस्ट और ये है वेस्ट, ठीक है, ये है तुम्हारा सेंटर। यहाँ पे समझने के लिए समझो, परिपक्व मतलब मैच्योर्ड हड़प्पा सभ्यता जो जहां से सेंटराइड हुआ, हड़प्पा संस्कृति का केंद्र पंजाब एवं सिंध के मुख्यतः सिंधु घाटी में पड़ता है। अगर आप भारत का मैप देखते हो, भारत की मैप को अगर आप समझते हो, ठीक है, तो ये वाला इलाका, ठीक है, पंजाब हम लोग को कहाँ मिलने वाला है? ये जम्मू कश्मीर है तुम्हारा, ये तुम्हारा मिलने वाला है कौन सा? हिमाचल प्रदेश। ये तुम्हारा क्या मिलने वाला है?
इधर, फिर इधर आ जाएँगे तो फिर क्या मिलेगा? ये तुम्हारा दिल्ली है, इसके जस्ट नीचे, ठीक है ना, उसके जस्ट नीचे बिहार, ऐसे चलते रहते हैं हम। तो ये वाला इलाका जो है, ये पाकिस्तान का इलाका सटा हुआ है, बात समझ रहे हो ना? पंजाब का इलाका जो हम लोग का, जम्मू कश्मीर का नीचे हम लोग सटते, उधर से आ रहा है सिंध का इलाका। तो यहाँ पे वो लिखता है, ध्यान से सुनो, पंजाब एवं सिंध के मुख्यतः सिंधु घाटी में पड़ता था, यहीं से इसका विस्तार दक्षिण और पूर्व की ओर हुआ है। दक्षिण की तरफ़ भी और पूर्व की तरफ़ मतलब उत्तर प्रदेश का इलाका वगैरह में भी इसका विस्तार हुआ। दक्षिण क्षेत्र में मतलब नीचे की तरफ़ राजस्थान में आ गया होगा। आप लोगों को पता है कालीबंगान कहाँ है? राजस्थान में। कालीबंगान कहाँ है? तो अगर हम पंजाब के दक्षिणी क्षेत्र में बढ़ेंगे तो राजस्थान की तरफ़ ही तो भागेगा, क्योंकि पंजाब के बाद तो राजस्थान आता है। बात समझ में आ रही है ना? तो मैप को समझना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको मैप समझ में आ रहा होगा तब हमारी बात समझ में आ रही होगी कि पंजाब के नीचे उतर गए तो नीचे उतरे मतलब दक्षिण दिशा में गए, दक्षिण दिशा में गए तो कौन दिशा, कहाँ चले गए? राजस्थान चले गए। यहाँ पे लिखता है, उसके अलावा बच्चों यहाँ पे किसमें हुआ है? यहीं से इसका विस्तार दक्षिण की ओर में हुआ और इस संस्कृति का उदय ताम्रपाषाण पृष्ठभूमि के भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिमोत्तर भाग में भी हुआ है। हड़प्पा सभ्यता कांस्य युगीन एवं संस्कृति ताम्रपाषिक प्राक हड़प्पा में है। अब देखो यहाँ पे दो बात है। हड़प्पा की जो सभ्यता है वो कैसी है? कांस्य युगीन है, लेकिन संस्कृति कैसी है? ताम्रपाषाण प्राक हड़प्पन की है। प्राक ऐतिहासिक काल में ताम्रपाषाण युग है, सुनाई दे रहा है, और आध ऐतिहासिक काल में क्या है? कांस्य युगीन है, ठीक है। तो आपकी सभ्यता जो है वो कांस्य युगीन है, जबकि संस्कृति कैसी है? ताम्रपाषाण है। जैसे आप लोग की संस्कृति कुछ और कहता है या सभ्यता कुछ और है, जिसको चलन में कहते हैं। संस्कृति का मतलब पुराने जमाने से चला आ रहा है, सभ्यता कहने का मतलब जो अभी आप रह रहे हैं सभ्यता, ठीक है। तो आप जो है पुराने सभ्यता का आदमी हैं, अभी आपको कैसा रहना चाहिए, ठीक है ना। आप अपने संस्कृति को जीवित रख रहे हैं कि नहीं रख रहे हैं? आप सभ्यता में नए मॉडर्न सभ्यता में जी रहे हैं, पश्चिमोत्तर सभ्यता को कॉपी कर रहे हैं और फिर आप अपने आप को चेंज कर दिए। बात समझ में आई? वही चीज़ यहाँ पर भी हो रहा है कि प्राक ऐतिहासिक काल की ताम्रपाषाण संस्कृति है, जबकि कांस्य युगीन किसकी है? आदि ऐतिहासिक की, ठीक है। हड़प्पा संस्कृति के पंजाब, सिंध और बलूचिस्तान, ये तीनों तो पाकिस्तान में है। भाग ही नहीं बल्कि गुजरात में भी, राजस्थान में भी, हरियाणा में और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के सीमांत भी सम्मिलित हैं। बलूचिस्तान पाकिस्तान का भाग है, सिंध और पंजाब का भी लगभग सारा भाग किधर चला गया है? उधर जो इलाका पड़ता था वो बहुत आर्य कहाँ चला गया? पाकिस्तान के हिस्से में, ठीक है ना। सिंधु घाटी सभ्यता की बहुत सारी चीजें कहाँ चला गया है? पाकिस्तान में ही मिलता है। भारत में उसके अवशेष किधर मिलेंगे? गुजरात में मिलेंगे। तो गुजरात कहाँ है? पूरा पश्चिमी क्षेत्र में। गुजरात कहाँ है? पूरा पश्चिम में, ठीक है। उसके बाद राजस्थान, ठीक है ना, पूर्वी छोर पर है ये। राजस्थान के बात करते हैं तो पश्चिमी क्षेत्र में है ना।
इधर ईस्ट ही है ना, तो इधर है राजस्थान ना, पश्चिम तरफ है, पश्चिम में है ना। और गुजरात जो है राजस्थान के बाद ही है, ठीक है ना, दोनों पश्चिमी क्षेत्र में है। उसके बाद हरियाणा पंजाब के नीचे, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश उत्तरी पूर्वी क्षेत्र में पड़ता है। सीमांत भाग में सम्मिलित है। इसका फैलाव उत्तर के जम्मू से लेकर के दक्षिण में नर्मदा के मुहाने तक और पश्चिम में बलूचिस्तान के मकरान तट से लेकर पूर्वी में मेरठ तक है। मेरठ कहाँ है? उत्तर प्रदेश में। मेरठ कहाँ है बच्चों? उत्तर प्रदेश, जानते हो ना, मेरठ जो है वो उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। अब तुम याद रखना, यहाँ से क्वेश्चन यही ये वाला लाइन है ना, सीधे क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता का फैलाव कहाँ है? जम्मू कश्मीर से लेकर दक्षिण में नर्मदा के मुहाने तक, नर्मदा नदी तक, और पश्चिम में बलूचिस्तान से मकरान के तट से लेकर पूरब में कहाँ तक? मेरठ तक। यानी ज़्यादा से ज़्यादा वो मेरठ उत्तर प्रदेश तक फैला है, उत्तर प्रदेश के बाद आगे नहीं बढ़ा। कहाँ से? तो अपने सेंटर से पूर्वी क्षेत्र में कहाँ तक बढ़ा? कहाँ तक बढ़ा है? मेरठ तक, यानी उत्तर प्रदेश तक। और अपने सेंटर से पश्चिमी क्षेत्र में बढ़ा है बलूचिस्तान तक, बलूचिस्तान के मकरान एक जगह है वहां तक, यानी पाकिस्तान में। तो भारत के पश्चिम में पाकिस्तान ही है। उत्तर की बात करें तो जम्मू कश्मीर तक फैला है और दक्षिणी की बात करें तो नर्मदा नदी तक फैला है। क्लियर? नर्मदा नदी के तट तक क्या हुआ है? फैल गया है। इस सभ्यता की कालखंड 2500 ईसा पूर्व से लेकर के 1700 ईसा पूर्व तक माना गया है, क्योंकि मैंने आपको पढ़ा दिया है। अगर आपको याद होगा तो मैं फिर से रिपीट करता हूं कि हमने कालखंड अगर आपको मुंह पर याद है तब तो काम हो जाएगा, कालखंड नहीं याद है तो फिर दिक्कत है। कि जो हमारा पहला ऐतिहासिक जो स्रोत है वह टोटल टाइम पीरियड को किसमें कैसे बांटा गया है? पाँच लाख से कितना तक? पच्चीस सौ ईसा पूर्व तक। कितना तक? पच्चीस सौ ईसा पूर्व। यही ना स्टोन एज है पूरा। और इसके तीन पार्ट बांटे गए हैं, जिसमें से पहला कौन है? वही पर रहे पांच लाख से पचास हजार ईसा पूर्व तक, पांच लाख से दस हजार ईसा पूर्व तक है, ठीक है ना। पांच लाख से अभी यही ना पढ़ के कंप्लीट किए हो, पांच पूरा पाषाण काल में जो हम लोग कंप्लीट किए पांच लाख से दस हजार, लेकिन वो टोटल जो है पांच लाख से पच्चीस सौ ईसा पूर्व तक है। आखिरी बार हम लोग कहाँ तक छोड़े थे? पांच लाख से पच्चीस सौ ईसा पूर्व तक आकर के छोड़ दिए हैं। उसके बाद हम लोग दूसरा पढ़ रहे हैं कहाँ? आदि ऐतिहासिक काल, ठीक है ना। ये जो है पांच लाख से पच्चीस सौ ईसा पूर्व का जो टाइम पीरियड है वो किसका है? प्राक ऐतिहासिक काल का।
ठीक है, और ये पूरा टाइम पीरियड हम लोग पढ़ते हैं। लास्ट में हम लोग पढ़े थे ना सबसे, मध्य पाषाण के बाद नौ पाषाण काल में कहाँ तक पढ़े थे? दस हज़ार से लेकर के <clears throat> सॉरी चार हज़ार से लेकर के पच्चीस सौ ईसा पूर्व तक सबसे लास्ट में जाकर के कंप्लीट कर दिए। समझ में आ गया बात? नौ पाषाण काल में। तब हम लोग आ गए प्राक ऐतिहासिक काल में, जहाँ से पच्चीस सौ ईसा पूर्व से हम लोग कहाँ जाएँगे? सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व तक जाएँगे। तो दूसरा कालखंड कितना हो गया? यही तो लिख रहा है। सिंधु घाटी सभ्यता की स्थिति कहाँ है बच्चों? पच्चीस सौ ईसा पूर्व से लेकर के सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व। यानी अब सोचो कि हम लोग धीरे धीरे ईसा पूर्व से मुक्ति लेने वाले हैं, क्योंकि जैसे ही हिस्टोरिकल एज में आएँगे, भगवान बुद्ध पाँच सौ तैंतालीस ईसा पूर्व जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे फिर ज़ीरो हो जाएगा और फिर हम लोग ईस्वी में चले जाएँगे। तो पाँच लाख से एक के बार आए दस हज़ार, दस हज़ार से पच्चीस सौ, पच्चीस सौ से एक बार सत्रह सौ पचास। समझ में आया हिसाब? ऐसे ऐसे टाइम को हम लोग घटाते चलते हैं। तो घटाइए, सिंधु घाटी सभ्यता का कार्यकाल कितना है? पच्चीस सौ ईसा पूर्व से सत्रह सौ पचास ईसा पूर्व। समझ में आया? हालाँकि कार्बन डेटिंग पद्धति यानी कार्बन सी चौदह पद्धति के द्वारा इसका कालखंड तेईस सौ पचास से सत्रह सौ पचास तक माना गया है, लेकिन इसका कोई जरूरत नहीं है, सब रंग यही दिखाई देगा। ठीक है, कार्बन चौदह विधि से क्या पता करते हैं आपको पता है ना, और कार्बन बारह विधि से क्या पता करते हैं भी पढ़ा दिए हैं। समझ में आ गया? सीधे याद रखो पच्चीस सौ ईसा पूर्व से लेकर के कितना तक। अब ये देखो हड़प्पा कालीन नगर जो है मैं आपको समझा देता हूँ मैप के माध्यम से ताकि आपको समझ में आ जाए। यह आपके पास हड़प्पा नगर की स्थिति, यह अखंड भारत की स्थिति है। किसकी स्थिति बच्चों? अखंड भारत की। उस समय अखंड भारत थी। देखो जिस जमाने की बात खुद कर रहे हैं, ये वाला तुम्हारा जो इलाका जो दिखाई दे रहा है, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कहाँ, कुछ जगहों के नाम। सबसे पहले यहाँ पे देखो, यह है मोहनजोदड़ो, यह है चन्हुदड़ो, ठीक है ना। उसके बाद यह है हड़प्पा, यह है बनवाली, यह है कालीबंगान, ठीक है ना, यह है रोपर, बात समझ रहे हो। उसके अलावा दैमाबाद का जो पोर्शन है वो धौलीवीरा है, सुतकोटरा है, लोथल है, रंगपुर है, भगत राव का जो एरिया इलाका है, ये सारे जो आपको नाम जो दिखाई दे रहे हैं वो सब का सब उस जमाने का क्या है, शहर है। इसमें से ज़्यादा जो फेमस जो शहर रहा है, ठीक है ना, हमको तो सबसे पहले ज़्यादा जानना है हड़प्पा के बारे में। हड़प्पा इसलिए फेमस हो गया कि पहली बार मिला। मोहनजोदड़ो इसलिए मिला क्योंकि यहाँ पे स्नान घर के अवशेष मिले। यहाँ पर उस जमाने में बताता था कि स्नान घर कैसा होता है, नहाने वाने, वो बड़का स्नान घर बनाया था उस जमाने में, जिस जमाने में कुछ है ही नहीं।
इस युग में कि आदमी तुरंत चक्का का खोज करके आके खोज करके लंगटे से तका में का कपड़ा पहने लगे, और वो आदमी को अब स्नान घर का टेंशन होने लगे उस जमाने में। और बताओ, उससे भी गिरा स्थिति हम लोग का है कि अभी ले बाथरूम का स्थिति नहीं सुधरा था, कि हम लोग बाथरूम करने कहाँ जा रहे थे? बाहर। तो मोदी जी ला दिए व्यवस्था की बारह हज़ार रुपया देंगे, लेटरिन सब लोग बना लो। तो गाँव में यही ना होता है, लोग बाहर शौच करने जाता जाता था कि नहीं जाता था? और उस जमाने में स्नान घर में का साक्ष्य कहाँ मिला? मोहनजोदड़ो में, ठीक है। चन्हुदड़ो से क्या मिला है? लिपस्टिक मिला है, श्रृंगार का अवशेष। कुछ क्वेश्चन पूछता है कि लिपस्टिक का प्रमाण कहाँ से मिला चन्हुदड़ो में? बताओ, आज लिपस्टिक लगा रहे हो, ठीक है ना, <laughs> कलर कैसा था पता करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो क्वेश्चन पूछता है लिपस्टिक का अवशेष, श्रृंगार का अवशेष कहाँ से प्राप्त हुआ है? चन्हुदड़ो से प्राप्त हुआ है। तो ये सब उस जमाने में प्राप्त हुआ, ठीक है। चलिए हम लोग इसको आगे वाले पेज पर देखते हैं, इसको समझने की कोशिश करें कि आखिर माजरा क्या है। देखिए, सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो आदि ऐतिहासिक कालखंड के अंतर्गत रखा गया है, ये पहले बता चुके हैं। किसके? आदि ऐतिहासिक काल के। तो हम तो कह सकते हैं ना कि आदि ऐतिहासिक काल का कालखंड 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व है, और प्राग ऐतिहासिक काल का 5 लाख ईसा पूर्व से लेकर के 2500 ईसा पूर्व तक है। यही तो पढ़ रहे हैं हम लोग उस समय से। बोलो, समझ में आ रहा है कि नहीं? अब ये क्योंकि सभ्यता के बारे में जानकारी के लिए पुरातत्वीय साक्ष्य के साथ साथ लिखित साक्ष्य भी मिले हैं, और यही तो कहता है कि हमको पुरातत्व भी चाहिए और लिखित साक्ष्य भी चाहिए, तो ये दोनों का मिला है, इसलिए इसको क्या रखा गया? आद। प्राक में मिला सिर्फ पुरातत्व, आद में मिला पुरातत्व प्लस साहित्य, जिसको हम लोग पढ़ नहीं सके, लेकिन जब हिस्टोरिकल एज मिला तो उसमें दोनों था, उसको पढ़ पाए, समझ पाए, और फिर हम लोग का काम बन गया। जेम्स प्रिंसेप जैसा वैज्ञानिक आया, जेम्स प्रिंसेप जैसे लोग आए जो उसको पढ़ के समझा, बोला बाप रे ऐसा ऐसा व्यवस्था था, उसको समझना शुरू किया। वह बात है कि अनपढ़ आदमी के पास किताब मोटा रख दो आ कुछ ना समझ में आए, लेकिन कहे देखा ही बड़ा किताब सजैले बड़ी है ना। वकील उकील के चेम्बर में जाना तो खूब मोटा मोटा किताब पीछे सरियाए रहेगा, वो कमीना कभी नहीं खोल के पढ़ता है, सिर्फ शो में लगाए रहता है। बात समझ में आया? वो हो सकता है, लेकिन ऐसा फीलिंग आता है कि वो ऐसा ही लगा रहता है ज़्यादा शो में, फोटो वोटो आए बढ़िया कि लोग को लगे कि विद्वान का घर है।
करिया अक्षर भैंस बराबर। मान लो उसके लिए काम का भी हो तो हम लोग को किस काम का है? हम लोगों को तो कोई समझ में नहीं आएगा। वही बात। किंतु लिखित साक्ष्य को नहीं पढ़े जाने के कारण पुरातत्व को प्रमाणित नहीं किया जा रहा था। ये लिख रहा है ना, जो लिखित साक्ष्य मिला उसको पढ़ नहीं जा सका, तो जब पढ़ा ही नहीं जा सका तो प्रमाण कैसे हो? किसी का माता पिता अनपढ़ हो और कोई लड़का उसके मोबाइल पर दिन रात मैसेज करता हो, ठीक है ना, और उसके सामने मैसेज आ गया कि आज शाम को चार बजे आना है होटल में द केक में, उसमें लिखा हुआ है, और का पापा बोला कथी का मैसेज अबै थोड़े, लड़का पढ़ लिया, बोला ये तो कंपनी का मैसेज है हो पापा। तो उसके पास साहित्य है लेकिन पढ़ नहीं सका, समझ नहीं है उसको, तो उस जमाने का आदमी वैसा नहीं रहा, ठीक है ना। लेकिन तुम लोग जैसे मम्मी पापा लोग बनेंगे <laughs> तो तुम लोग तो डिलीट किया हुआ को मोबाइल को सॉफ्टवेयर पर चढ़ा के फिर उसका डाटा पूरा देखोगे। रोहित पापा अगर बनता है क्या रोहित, तो क्या करेगा, पूरा उसका मोबाइल का डाटा लिया करके पूरा फ्लैश करके देखेगा कि कौन कौन चीज डिलीट कर दिए। तुम्हारे मोबाइल से परमानेंटली डिलीट भी हो गया तो खत्म थोड़े हो गया है, तो डाटा को तो आसानी से फिर रिकवर किया जा सकता है। इसलिए तुम लोग जो सोचते हो कि मोबाइल पर हर चीज़ सेफ है, कुछ सेफ नहीं है। अपना फ़ोटो डिलीट करके बहुत हीरो बन रहे हो, अच्छा अपना डाटा डिलीट कर दिया व्हाट्सएप का सेफ हो, ऐसा कुछ नहीं है। ज़्यादा होशियार बनने का ज़रूरत नहीं है, वो सब बेकार काम है, ठीक है। बस इतना समझिए कि आदमी दिमाग ज़्यादा लगाना नहीं चाह रहा, तैका मेका आज मस्त कर लीजिए, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता कांस्य युगीन सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है, तो पहले बोल दिए हो, रिपीट कर रहा है बात, क्योंकि इस काल में कांसा का प्रयोग सर्वाधिक हुआ, कांसा का प्रचलन ज़्यादा चला। सिंधु घाटी सभ्यता में विश्व की प्राचीन शहरी सभ्यता है, उधर नगरी लिखा था इधर शहरी, बात बराबर। हालांकि विश्व की प्राचीन सभ्यता किसकी है? मेसोपोटामिया की सभ्यता है, जो एक ग्रामीण सभ्यता थी, मैंने पहले कह दिया है। दुनिया का सबसे पुरानी सभ्यता कौन है? मेसोपोटामिया की सभ्यता। विश्व की, भारत की सबसे प्राचीन सभ्यता कौन है? पहली सभ्यता कौन है? सिंधु घाटी सभ्यता। समझ में आ गई? जो नगरीय है और ग्रामीण सभ्यता थी। बात समझ में आ गया? आगे बढ़ते हैं। हड़प्पा सभ्यता का विकास भारतीय उपमहाद्वीप के पश्चिमोत्तर भाग में हुआ है। पश्चिमोत्तर भाग कहने का मतलब क्या? पाकिस्तान वाला इलाका। एकदम दिमाग में मैप सेटल करिए, जब पश्चिम उत्तर दक्षिण बोले तो दिमाग में सेटल हो जाए। भारत का पड़ोसी देश पश्चिम में कौन है? पाकिस्तान। उत्तर में कौन है? नेपाल। पूरब में कौन है? बांग्लादेश। दक्षिण में कौन है? श्रीलंका। तो सुनाई दे रहा है ये सब? तो ये सब आप अपने दिमाग में रखो, और नहीं रखोगे तो फिर बहुत दिक्कत है। भूटान, नेपाल, चढ़ल से ऊपर चाइना, ठीक है ना, ये सब वही इलाका में है।
हड़प्पा सभ्यता का विस्तार जिस संपूर्ण क्षेत्र में हुआ उसका आकार त्रिभुजाकार है। कैसा है? त्रिभुजाकार है। इस संपूर्ण क्षेत्र का क्षेत्रफल कितना है? बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ वर्ग किलोमीटर, जिसको लगभग तेरह लाख वर्ग किलोमीटर के आसपास हम लोग मान लेते हैं। ठीक है, यानी सिंधु घाट सभ्यता का क्षेत्रफल कितना है? तेरह लाख वर्ग किलोमीटर। या अगर एग्जैक्ट डाटा देता है तो वहां पे इसको याद करना पड़ेगा, बारह लाख निन्यानवे हजार छः सौ, यानी तेरह लाख में चार सौ कम। बात समझ भाई? सिंधु घाटी सभ्यता का आकार कैसा है शहरों का? त्रिभुजाकार। जितना फैला हुआ कैसा है? त्रिभुजाकार है। कैसा है? त्रिभुजाकार। कैसा है बच्चों? त्रिभुजाकार। याद हुआ? कैसा है? त्रिभुजाकार। सिंधु घाटी सभ्यता का क्षेत्रफल बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ। कितना है? बारह लाख निन्यानवे हजार छह सौ। विश्व की सबसे पुरानी सभ्यता मेसोपोटामिया की सभ्यता। मेसोपोटामिया की सभ्यता कैसी है? ग्रामीण सभ्यता। भारत की सबसे पहली सभ्यता सिंधु घाटी सभ्यता। सिंधु घाटी सभ्यता का दूसरा नाम क्या है? कांस्ययुगीन सभ्यता भी कह सकते हैं, हड़प्पा सभ्यता भी कह सकते हैं। इसका एज कितना है? 2500 ईसा पूर्व से लेकर के 1750 ईसा पूर्व तक, कहीं कहीं 2350 ईसा पूर्व भी माना गया है। कैसे माना गया है? कार्बन चौदह विधि के द्वारा। क्लियर है? सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो उसमें कांसों का प्रयोग बहुत ज्यादा किया गया बच्चों। कोई तकलीफ? कांसा का सबसे ज्यादा प्रयोग किया गया, ब्रॉन्ज, ठीक है, जिसका लोग रिंग उंग बना करके पहनता है ब्रॉन्ज में। तांबा का रिंग कैसा लगेगा? बकवास लगता है। ठीक है, देखो हड़प्पा सभ्यता का जो विस्तार है वो आप क्लियरली देख सकते हैं। अब यहां से समझो, यहाँ पर लिखा हुआ, मैंने आपको थोड़ा देर पहले एक नदी का चर्चा किया था, उस नदी का नाम है हिंडन नदी। हिंडन नदी बुआ उत्तर प्रदेश में है। उत्तर प्रदेश जो गाजियाबाद जो इलाका पड़ता था, ठीक है ना, आज भी गूगल मैप पर खोलोगे तो हिंडन नदी तुमको दिखाई देगा गूगल मैप में, ठीक है ना। उत्तर प्रदेश और दिल्ली को मिला करके जो इलाका है वह इलाका एक दूसरे से बहुत डेवलप इलाका है। गाजियाबाद हो गया, ठीक है ना, उसके बाद नोएडा बोलते हैं, ग्रेटर नोएडा बोलते हैं, ये सब यूपी का पार्ट है, ठीक है। और इसी के साथ वो अटैचमेंट उसका बता, उसी का आसपास इलाका जो है हिंडन नदी का दिखा रहा है। अब इसकी लंबाई चौड़ाई थोड़ा याद कर लो ताकि आपको दिक्कत ना हो। पूरब से पश्चिम तक हड़प्पा सभ्यता का जो फैलाव हुआ है 1600 किलोमीटर, कितना? 1600 किलोमीटर। और उत्तर से दक्षिण तक का जो फैलाव है कितना है? 1400 किलोमीटर। याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। इस सभ्यता का पूर्वी भाग वर्तमान में सिंधु घाटी सभ्यता की हड़प्पा सभ्यता का सबसे पूर्वी भाग का नाम क्या है? आलमगीरपुर में है, जो हिंडन नदी के किनारे है। तो सबसे पूर्वी भाग तो हम लोग बताए थे ना, सबसे आखिरी पार्ट तो उत्तर प्रदेश में ही होगा। पहले से हम लोग मैप में पढ़ लिए, समझ लिए कि सबसे उत्तर कौन होगा, सबसे जो पूर्वी जो इलाका होगा वो कौन होगा? उत्तर प्रदेश। और सबसे ऊपर वाला इलाका जम्मू कश्मीर होगा। और सबसे नीचा वाला इलाका नर्मदा नदी के तट पर है। और सबसे पश्चिमी इलाका बलूचिस्तान इलाका है। तो, तो पहले से क्लियर है, लेकिन उस जगह का नाम हम लोग को कंफर्म कर लेना है। तो उत्तर प्रदेश के आलमगीरपुर, कौन पुर? उत्तर प्रदेश का आलमगीरपुर। नाम याद रहेगा? उत्तर प्रदेश का आलमगीरपुर। कहाँ का? उत्तर प्रदेश का आलमगीरपुर। सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे पूर्वी क्षेत्र कौन है? उत्तर प्रदेश का आलमगीरपुर। कौन सा बच्चों? उत्तर प्रदेश का आलमगीरपुर। किस नदी के किनारे? हिंडन नदी के किनारे स्थित है। पश्चिमी स्थल जो है वो क्या है? सुत गेंडोर है। सुतका गेंडोर, नाम सुन रहे हो? सुतका गेंडोर, नाम क्या है? सुतका गेंडोर। पश्चिमी स्थल का नाम है सुतका गेंडोर। क्या नाम है बच्चों? सुतका गेंडोर, जो वर्तमान में पाकिस्तान के बलूचिस्तान में दास नदी के किनारे है। तो हमको पहले से पता है कि बलूचिस्तान ही है सबसे पश्चिमी इलाका। और बलूचिस्तान किस नदी के किनारे पे है? दास्क नदी पर। कौन नदी पर? समझ में आया? सुतकोडरा किस नदी के किनारे पर है? हिंडन नदी पर। सॉरी, सुतकोडरा किस नदी पर है? दास नदी पर। आलमगीरपुर किस नदी पर है? हिंडन नदी पर। आलमगीरपुर किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में। जबकि सुतकोडरा कहाँ है? बलूचिस्तान में, पाकिस्तान में दास्क नदी के किनारे स्थित है, जो हड़प्पा सभ्यता का सबसे पश्चिमी भाग है। कौन सा भाग? सबसे पश्चिमी भाग। बात करते हैं इस सभ्यता की सबसे उत्तरी स्थल तो कहाँ है बच्चों? मांडा है, जो वर्तमान में कहाँ होगा? जम्मू कश्मीर में होगा, चिनाब नदी किनारे। राज्य तो हम लोग को पहले से याद है कि जम्मू कश्मीर सबसे ऊपर है। जम्मू कश्मीर में कौन नदी? चिनाब नदी। कौन नदी? जगह का नाम है मांडा, ठीक है ना। पांडा रहता तो ज्यादा याद होता, ठीक है ना, लेकिन मांडा दिया। चलो पांडा मांडा एक जैसा लगा देना याद, एग्जाम में जाओगे तो ऑप्शन सामने भेटा जाएगा। तो उत्तरी में पांडा, ऐसे भी ठंडा इलाका में रहता है जम्मू कश्मीर, ठंडा है, उन्हें पांडा रहता होगा का रे। तब पांडा में मंडा, मंडा में पांडा, ठीक है ना, पांडा में मंडा, मंडा में पांडा, पांडा हो गया। कहाँ बुआ? चिनाब नदी किनारे जम्मू कश्मीर में। कौन सा जगह? मांडा। इस सभ्यता का सबसे दक्षिणी वर्तमान महाराष्ट्र के कौन नदी? प्रवरा नदी के किनारे दैमाबाद था। नर्मदा नदी इलाका किसका है? दक्षिणी क्षेत्र चला गया। दक्षिणी क्षेत्र में महाराष्ट्र का सबसे इलाका पड़ा। कौन नदी बुआ? प्रवरा नदी। कौन नदी? प्रवरा नदी। जगह का नाम क्या है? दैमाबाद। कौन बाद? दैमाबाद। ठीक है, सबको याद हो गया। तो अब एक बार मैप देख लेते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए। ये है हमारा हड़प्पा सभ्यता का उत्तर दक्षिण, ये है नॉर्थ, ये है साउथ, ये वाला है ईस्ट और ये वाला है वेस्ट। वेस्ट में जगह है एक बलूचिस्तान।
कौन है? बलूचिस्तान में कौन सा नदी? दास्क नदी। कौन नदी? कौन नदी रे? दास्क नदी। इसी दास्क नदी के किनारे पे एक शहर बसा हुआ है जिसका नाम क्या है? सुतकोडरा। क्या नाम है? सुतकोडरा। सबसे पश्चिम क्षेत्र यही है। सबसे पूर्वी क्षेत्र जो है अब उसका नाम क्या है? आलमगीरपुर। कौन क्षेत्र? आलमगीरपुर। कौन पुर है? आलमगीरपुर। कौन नदी के किनारे? हिंडन नदी के किनारे। किस राज्य में? उत्तर प्रदेश में। सबसे ऊपरी इलाका जो है वो जम्मू कश्मीर का है और जम्मू कश्मीर के इलाके में चिनाब नदी के किनारे पर, कौन किनारे पर? चिनाब नदी के किनारे पर एक जगह है जिसका नाम है पांडा। कौन जगह है? समझ में आ गया? अब याद हो गया ना, क्या नाम है उसका? मांडा, ठीक है ना। और उसी मांडा शहर पे ये बसा हुआ। सबसे आखिरी में वो जगह है जिसका नाम है महाराष्ट्र। कौन रे? महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में कौन नदी है बच्चों? प्रवरा नदी। कौन नदी? और उस प्रवदा नदी। कौन नदी? प्रवरा नदी। और प्रवरा नदी का जो इलाका है वहां है जगह का नाम दमाद, ठीक है ना। क्या नाम है? दमाद। अरे दैमाबाद है, ठीक है ना। तो दमादे याद रख लो ना, नहीं सब याद रहता है तो ये सब तो बात यादे रहेगा। दैमाबाद, कौन बाद? दैमाबाद। हड़प्पा सभ्यता का सबसे दक्षिणी क्षेत्र महाराष्ट्र के दमाद में है, ठीक है ना। तो दैमाबाद तो याद रहेगा। अब मांडा तो पांडा हो ही गया, और सुतकोडरा यादे हो गया, और उन्हें करिए आप सिर्फ आपको याद रखना है आलमगीरपुर। कौनपुर? आलमगीरपुर, ठीक है ना। आलमगीरपुर याद हो जाएगा, उत्तर प्रदेश में है, ठीक है। चलिए, ये हम लोगों ने भारत के पूर्वी सॉरी सिंधु घाटी सभ्यता के पूर्वी, उत्तरी, दक्षिणी सारे क्षेत्रों को कर लिया। अब हम लोग जानेंगे कि सिंधु घाटी सभ्यता में कौन-कौन से प्रमुख स्थल है जो आज के समय में हम लोग इन्वॉल्व किए थे। उस जमाने में पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान लगभग समान, ठीक है ना। तो आज के समय में ये तीन पार्ट में दिखाई दे रहा है, पाकिस्तान, भारत और अफगानिस्तान, ये तीनों सम्मिलित हैं। तो सबसे पहले हम लोग चर्चा करते हैं कि अफगानिस्तान में कौन जगह पे हम लोग को सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल मिले। तो पहला जगह का नाम है बुआ सोती घई, जहाँ पे पामीर का पठार के रूप में वो क्या हुआ है, डेवलप हुआ है, ठीक है। पामीर का पठार जगह का नाम कौन है? सोती घोई, ठीक है। अब आते हैं हम लोग कहाँ, तो पाकिस्तान में। उससे पहले दो तीन शहर और एक आध दो और है, उसको हम लोग पढ़ लेते हैं। तीन इसको यहाँ पे चीजें मिली हैं। पहला मिला था पठार, दूसरा कहाँ का पठार मिला है? दूसरे पठार का नाम है बच्चों हिंदकुश का पठार। किसका पठार? हिंदकुश का पठार हमको मिला है दूसरा, ठीक है।
दूसरा पठार हमको मिला अफ़गानिस्तान में, क्या मिला? हिंदकुश का पर्वतमाला मिला और कुनलुन का पर्वतमाला मिला। कहाँ मिला बुआ ये सब? अफ़गानिस्तान में मिला है। और दूसरा एक जगह है जिसका नाम है अल्तीन देपे, जो कहाँ मिला है? अल्तीन देपे में मिला है। ये अफ़गानिस्तान की बात हो गई। जबकि हम लोग बात करते हैं पाकिस्तान की, तो पाकिस्तान के तीन प्रांतों से हड़प्पा सभ्यता के स्थल प्राप्त हुए हैं। कहाँ कहाँ? पंजाब से, सिंध से और बलूचिस्तान से। मैंने आपको पहले ही कहा था कि जो ये पंजाब का है अधिकतर एरिया कहाँ चला गया था? पाकिस्तान में। तो पाकिस्तान का तीन जगह, एक तो बलूचिस्तान है, एक सिंध है और तीसरा पंजाब है। पहले पंजाब की चर्चा करते हैं तो पंजाब में क्या मिला? मांटेमेगरी जिला, पश्चिम बंगाल, पश्चिमी पंजाब, पाकिस्तान, रावी नदी के तट पर स्थित है। कहाँ है? रावी नदी के तट पर स्थित है। सिंध जो है, सिंध से हमको मिला है मोहनजोदड़ो। अब लो ही है। मोहनजोदड़ो कहाँ का इलाका है? पाकिस्तान का इलाका है। <coughs> पंजाब में मांटगोमरी जिला पश्चिमी पाकिस्तान है जो रावी नदी के तट पर स्थित है। ठीक है, याद रखिएगा, पंजाब नदी जो रावी नदी के तट पर स्थित है, मांटमेगरी जिला है। सिंध जो है उसमें से इतने शहर हमको मिले हुए हैं। सिंध में पहला मिला मोहनजोदड़ो, तो मोहनजोदड़ो की वर्तमान स्थिति पाकिस्तान में है, सिंध में है। और मोहनजोदड़ो लड़काना जिला सिंध पाकिस्तान में मिलता है। मोहनजोदड़ो का शाब्दिक अर्थ होता है मृतकों का टीला या प्रेतों का टीला या भूतों का टीला। बात समझ में आया? मोहनजोदड़ो को सिंध का बाग भी कहते हैं। मोहनजोदड़ो क्या बोलते हैं? सिंध का बाग, यानी पाकिस्तान में है ये। मोहनजोदड़ो क्या बोलते हैं? सिंध का बाग। दूसरा नाम क्या है? चन्हुदड़ो, कोटडीजी और अमरी। ये चार नाम आपको याद रखने होंगे जो हमें सिंध वाले पार्ट से मिला है। एक तो पंजाब से मिला मांटमोगरी जिला, और हमको सिंध से क्या क्या मिला बुआ? मोहनजोदड़ो मिला है, चन्हुदड़ो मिला है, कोटडीजी मिला है, अमरी मिला है। अब बात करते हैं हम लोग किसकी? बलूचिस्तान की। तो पहले तो सुतकोडरा होगा जो सबसे पश्चिमी इलाका है, नाम याद हो गया होगा क्योंकि बलूचिस्तान आया और सुतकोडरा ना हो तो हो ही नहीं सकता है। सबको नाम है सुत कागोडर, दास्क नदी के तट पर, जो अभी याद किए हो। दूसर का नाम है सोता काकोह, जो सादी कौर नदी के तट पर स्थित है। तीसरा का नाम है बालाकोट, बिंदार नदी के तट पर है। ठीक है, तो पाकिस्तान का ज्यादा इलाका कहाँ मिल गया? उसी पर है। ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं भारत की। किसकी बात करते हैं बच्चों? भारत की। भारत का क्या कहता है सो सुनो। भारत का कहता है कि भारत के सात राज्यों से हड़प्पा सभ्यता के पुरास्थल प्राप्त हुए हैं। सात राज्य कौन कौन है? पहला सबसे उत्तरी जम्मू कश्मीर, मैप में देख लो पहले, ओकरे तैके नीचे होगा कौन? हरियाणा। उसी के तैके संग सटले कौन होगा? गुजरात। ये पूरा पूर्वी क्षेत्र में आ जाएगा। उत्तर प्रदेश, पंजाब उसी का इलाका, राजस्थान उसी के नीचे और महाराष्ट्र सबसे दक्षिणी।
नाम याद हो गया? सब उधरे है, एगो इन्ने बढ़ गया उत्तर प्रदेश, बाकी सब वही बगल ऐसे कट के चला गया सटते सटते, क्योंकि पाकिस्तान का इलाका सटा के जाना था। तो जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश। जम्मू कश्मीर में मिला मांडा, अभी आप लोग पढ़े हैं। जम्मू कश्मीर में क्या मिला? मांडा। किस नदी किनारे? चिनाब नदी के किनारे। याद हो गया? अखूर जिला चिनाब नदी के तट पर। पंजाब, पंजाब में क्या क्या मिला है? तो रोपड़ मिला है। कौन नदी? रोपड़, सतलज नदी के किनारे। कौन नदी किनारे? ये सब पूछता है एग्जाम में कि रोपड़ किस नदी के किनारे है? सतलज नदी। रोपड़ किस नदी के? यही सतलज नदी है जिस पर सबसे बड़ा बांध है, ठीक है ना। कौन बांध? हीराकुंड बांध। समझ में आ रहा है ना। संघोल हरियाणा जो है वनावली हिसार जिला में है। राखी गढ़ी कहाँ मिला है? हरियाणा में। कालीबंगान हम पहले बोले थे, कालीबंगान कहाँ है? राजस्थान में। कहाँ मिला बच्चों? राजस्थान में। कालीबंगान मतलब काले रंग की चूड़ी, गंगानगर जिला घग्गर नदी के किनारे तट पर स्थित है। सरस्वती नदी जो है, सरस्वती नदी के दो भाग मिलते हैं, एक पाकिस्तान हाकर में और राजस्थान में क्या है? घाघर नदी से हम लोग इसको प्रस्तुत करते हैं, ठीक है। बात करते हैं हम लोग किसकी? गुजरात की। तो इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे अगले दिन, ठीक है ना। इसके शहरों को हम लोग डिटेल करेंगे, आज ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। गुजरात के बाद हम लोग फिर से भारत में जो जो शहर से कहाँ से प्राप्त हुए, कौन कौन शहर मिले, उसके बारे में हम लोग एक बार डिटेल कल करेंगे। आज रहने देते इतना ही।